आज बनाएंगे हम कीमा आलू, इसके लिए हमें आधा किलो कीमा चाहिए और प्याज, आलू, मेर्च पाउडर, धनिया पाउडर, टमाटर, लहसन दरक का पेस्ट, प्याज का पेस्ट, कसूरी में थी, थोड़े खड़े गरम मसाले अब हमें इसमें तेल, दो चम्मच, डाल लाएं, इसमें हमें प्याज दालना है, अब हमारी प्याज हलकी लाज हो गई है, अब इसमें हमें खड़े गरम मसाले, डालना है, डालेंगे, अब इसमें हम कीमा डालेंगे, अब इसमें हम डारेंगे लहसान अद्रक का पेस्ट, दो चम्मल, नमक स्वादनुसार, धनिया पाउडर, तीन चम्मच, हल्दी पाउडर, एक चम्मच, मिर्च पाउडर, एक चम्मच, मिर्च पाउडर, एक पिसी हुई, प्याज, अब इसको थोड़ा भून के, भून के इसमें थोड़ा पानी डालके तीन सीटी ले ले, कुकर बंद करके अब इसमें हम तीन सीटी लेंगे, घुन चुका है, इसमें अब हम आलू, डालेंगे, टमाटर, कसूरी मेथी, हरी मिर्च, अब इसमें थोड़ा पानी डालके, दो सीटी ले ले, अब हमारा कीमा आलू पक चुका है, इसमें थोड़ा सा गरम मसाला पिसा हुआ, डाल दें, अब यह कीमा आलू तयार है, पसंद आए तो प्रीच सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, क्टी होगसि जयसी, इसमें इसमें आलू बाम कीमा पारता यार्वचा है,